हेलो नमस्कार और वेल्किम टो आज चानल लोड़साइन डीटील आहीं गया है तो वीडियो को एंट तक जरूर देखना पसंद आए तो लाइक चानल को सब्सक्राइब और लैटस वीडियो अब्डेट्स के लिए बेल बटन प्रश करना मत भूलना आज के इस वीडियो में हम लेके आए हैं दकेंग अपूरी गजपती दिवी सिंग देब जिसे जोड़े कुछ ऐसे फैक्स जो आपको साइद नहीं पता होगा तचले सुरू करते हैं नमब बन राजा वीर किसोर देब और रानी सूर्यमनी पटमहादे के प्रथम संतान है महराजा दिवी सिंग देब और वो उनके वंस के चौथे दिवी सिंग देब है यानि उनसे पहले तीन महराजाओं का नाम दिवी सिंग देब रह चुका है और यहां आपको बता दें गजपती जी का वच्पन का नाम था कामार्णब देव फैक्ट नमबर दो सन 1970 की रथ्यात्रा की बीच में गजपती वीर किसोर देव की दिहान थो गई इसलिए उसी दिन ही दिविसिंग देव को राजपत संभालना पड़ा था महस 17 साल की उम्र में 7 जुलाई 1970 को वो बने थे पूरी के महाराजा साथ में प्रभुष्टर जगरनाथ, बलवद्र और मासवद्रा की आध्य सेवक भी नियमारु सार पूरी के राजा दाहसंसकार समारू में भाग नहीं ले सकते थे इसलिए राज परिबार एक प्रामिन लड़के को गोद लिये थे जो राजा के हिस्ते के सारे कारे समपर्ण किये थे महाराजा बच्पन से पढ़ाई में काफी थे थे इतिहा सेवम वकालत की पढ़ाई में रुची रखने वाले दिविसिंग देव तेली उनिवर्सिटी से ललबी और प्रस्टीजिस नॉर्थ वेस्टन उनिवर्सिटी ओफ लॉज शिकागो से ललम की डिगरी हासल किये हैं मगर भगवत की ताध्यन के बाद उन्हें ये समझ आया कि पढ़ाई उनके किती बेर्थ थी इसलिए अपनी मास्टर्स के बाद लायर जैसे टेंप्टिंग प्रोफेशन को छोड़के वो सेवक बंद के भगवान की सेवा करने का फैसला लिए तेवे सिंग देव की माने तो उनके रिलीजियस एंड स्पिरिशल एंलाइट्मिन तीन कारण से हुआ है वह सद्गरंथ, सद्गुरु और सद्संग पूरी के गचपती, स्वामी चिदानन्द सरशुती महराज और चिनमे अनन्द सरशुती महराज से योग और ध्यान की अध्यन के हैं और उन्हीं से वो अपनी जीवन का लक्ष और उद्देसी को समझ पाए है इतनी लंबी पढ़ाई के बाद भी राजपरिवार की विलाशपुन परिवेश से लेके विदेश के चकाच्षान तक भलिवाती अपकत गचपती दिवे सिंग देव खुद को धार्मिक्ता एवं अध्यात्मिक्ता में संजो के अपनी संपूर्ण जीवन प्रभुष्वर जगरनात बलवद्र और देवी सुवद्रा की चड़नों में अर्पित कर चुके हैं और एक सच्चे सेवक की तरह 1970 से लेके अभी तक हर साल भगवान की स्नान पूर्णिमा और रथ्यात्रा के समय उपस्तित रहे के अपनी विशे सेवा प्रदान करने के साथ साथ समाज को सरलता एबं नम्रता का शिक्षा प्रदान करते आए हैं और इसके साथ आज की वीडियो में यहां खतम करते हूं फिर मिलेंगे अगले वीडियो में और कुछ इंट्रेस्टिंग टॉपिक्स और फैक्स के साथ तब तक घर पे स्वस्त और सुरक्षत रहे और जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने ना भ एंगे ड़ुदीं!